हेलो प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक special recipe, Greek salad recipe. Greek salad बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए है लेटस लीव्स, ये मिक्स लेटस लीव्स लिए हैं मैंने यहाँ पे, तकरीबन एक बड़ा BOWL. चेरी टमाटोज़ को मिड में से हाफ कट करके इसमें डालूँगी। इसका साइज़ बहुत छोटा है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी और वेजिटेबल्स। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ चेरी टमाटोज़ जो कि मैंने कट करके रख लिए थे। इसके साथ ही ऐड कर रही हूँ यहाँ कुकम्बर्स। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी रेड और ग्रीन कैप्सिकम जो कि मैंने बारीक बारीक लंबाई में काट ली हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ब्लैक OLIVES, करीबन हाफ़ कैन ब्लैक OLIVES का इसमें ऐड किया है मैंने। MOZZARELLA CHEESE 1 CUP लिया है। अब हम इसकी ड्रेसिंग तैयार करेंगे। उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है वर्जिन ऑलिव ऑयल, तकरीबन 2 टेबल स्पून ऑलिव ऑयल के ऐड किया है मैंने इसमें। अब मैं ऐड करूँगी APPLE CIDER VINEGAR, आप नॉर्मल विनेगर भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे ऐड किया है APPLE CIDER VINEGAR। यहाँ पे LEMON JUICE ऐड करूँगी। LEMON JUICE आप फ्रेश लेमन का भी ले सकते हैं, मैं यहाँ पे ये वाला यूज़ कर रही हूँ। Half teaspoon LEMON JUICE add किया है मैंने। थोड़ी सी BLACK PEPPER ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। BLACK PEPPER टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। ड्राइड ऑरिगेनो ऐड करूँगी। ऑरिगेनो बहुत अच्छी फ्लेवर देता है इसमें। सॉल्ट ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून। अब ये मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस ड्रेसिंग को खाने से पहले भी बना के रख सकते हैं। जैसे आपने थोड़ी देर बाद खाना है तो आप सैलड अलग से कट कर लें और ड्रेसिंग अलग से बना लें, और जब आपको सर्व करना है तो उसी टाइम आप ड्रेसिंग ऐड कर दें। नहीं तो अगर आप पहले बना के रखोगे तो आपकी सैलड थोड़ी सी डल हो जाएगी। सैलड को एक बार अच्छे से टॉस कर लेंगे।
अब मैं इसमें ऐड करूँगी ड्रेसिंग। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारे कंटेंट्स मिक्स करने के बाद ही हम इसमें चीज़ डालेंगे क्योंकि चीज़ सॉफ्ट है। MOZZARELLA CHEESE ये जो है ये थोड़ा सॉफ्ट होता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लें, उसके बाद में हम चीज़ को ऐड करेंगे। लीजिए यहाँ पे चीज़ ऐड कर रही हूँ, MOZZARELLA CHEESE 1 CUP चीज़ लिया है मैंने यहाँ पे। अब इसे फिर से थोड़ा सा मिक्स कर लें। तो देखिए इस तरह से मैंने सैलड को प्लेट में सर्व कर दिया है। देखने में कितनी अच्छी लग रही है, कितनी colourful है, कितनी हेल्दी और डिलीशियस भी है। उम्मीद करती हूँ कि ये GREEK SALAD RECIPE आपको पसंद आई होगी। और भी रेसिपीज़।